Hello, my name is Nalini and welcome to my kitchen. देखा आपने, आवाज़ सुना, कितना क्रिस्पी है ये potato Wedges. french Fries तो आप सभी ने खाया होगा, आपको पसंद भी होगा, लेकिन घर में वैसा बाज़ार वाला नहीं बन पाता है। आज मैं लेकर के आई हूँ बिल्कुल देसी वाला french Fries, लेकिन french Fries से भी बहुत टेस्टी, और इसके साथ एक ऐसा सॉस बनाऊंगी ना जो कि बहुत काम का और कई जगह इस्तेमाल होगा। इन potato Wedges को मैंने बिल्कुल अलग तरीके से बनाया है और महंगे वाले फाइव स्टार में जो वो सॉस देते हैं उसको घर में बनाया है, घर में रखी हुई चीज़ों से। तो आइए देखते हैं मैंने ये potato Wedges कैसे बनाए हैं। इसके लिए चार से पाँच पोटैटो ले लें, थोड़े बड़े-बड़े साइज़ वाले लें, और जो इसका कवर है ना इस तरीके से पील कर दें। आलू को अच्छे तरीके से धो भी लें। उसके बाद आपको क्या करना है, बीचों बीच इस तरीके से कट लगाएं और इसको थोड़ा मोटा-मोटा काटें। इसको पतला-पतला नहीं काटना है, नहीं तो वो स्वाद नहीं आएगा जो मैं इस रेसिपी में आपको देने जा रही हूँ। ये देखिए, मैंने इस तरीके से मोटे-मोटे काट लिए। उसके बाद आपको सारे आलू काटने के बाद आपको पानी में दो पानी से इसे धोना है। अब इसको एक प्लेट में डालें। अब इसमें दो बड़े चम्मच चावल का आटा डालें और एक चम्मच बड़ा चम्मच वन टेबल स्पून मैदा डालें और वन टेबल स्पून ही इसमें डालें कॉर्नफ्लोर। ये देखिए, मैंने दोनों चीज़ें डाल दी हैं। और अब इसके बाद डालेंगे एक टेबल स्पून चिली फ्लेक्स, एक table spoon ginger garlic powder. अगर आपके पास ये नहीं है तो जिंजर गार्लिक पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद एक टेबल स्पून मैं डालूंगी सफ़ेद मिर्च। अगर आपके पास काली मिर्च है तो एक चम्मच वो भी इस्तेमाल कर लीजिए। एक चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसे मिक्स्ड हर्ब भी बोलते हैं, और ये मार्केट में ईजिली अवेलेबल है। अगर आपके पास ऑरिगेनो हो तो वो भी डालें। एक छोटा चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ। नमक को अच्छे से मिला लें और पता है चार से पाँच मिनट के बाद ये जो आटा दिख रहा है वो आपको नहीं दिखेगा, इसके अंदर अच्छे से लिपट जाएगा क्योंकि नमक पानी छोड़ेगा। अब एक पैन में एक बड़ा चम्मच बटर लें और डेढ़ चम्मच मैदा लें और इसको धीमी आंच पे हमें भुनना है। कुछ फ्यू सेकंड्स भूनने के बाद आप इसमें ना जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल दें, इसका बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। एक छोटा चम्मच मैंने डाला है और इसके साथ के साथ इसको भी भून लेंगे, धीमी आंच पे ही भुने। उसके बाद हमें डालना है डेढ़ कप दूध। दूध डालने के बाद लो फ्लेम कर दें और इसको लगातार चलाते रहें। जो अभी गुठलियाँ दिख रही हैं ये अभी दूध में मिक्स हो जाएंगे और ये गाढ़ा हो जाएगा बैटर। इसके बाद हम एक चीज़ स्लाइस डाल लेंगे अगर आपको बहुत चीज़ी चाहिए तो। और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स, एक चम्मच डाल रही हूँ ऑरिगेनो, या यहाँ पे आप मिक्स्ड हर्ब भी डाल सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च और थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ।
इसको अच्छे से मिक्स कर दें। अगर आपके घर में चीज़ नहीं है तो आप चाहें तो ना भी इस्तेमाल करें, लेकिन चीज़ डालने से और अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसको साइड में रख देंगे। ये देखिए, मैंने कहा था ना कि जितना आटा हमने डाला है वो अच्छे से इस पर कोट हो जाता है। इसको अच्छे से फिर से मिक्स कर लें। अब हमें इसे करना है डीप फ्राई और तेल चाहिए हमें काफ़ी अच्छा गर्म, और इसके बाद इसके अंदर हम ये वेजेस डालेंगे। अगर आप बिगनर हैं, पहली बार बना रहे हैं, तो आप लेडल पे पहले आलू को लीजिए, उसके बाद इसके अंदर डालिए, इससे आप जलेंगे नहीं। और इसको तेज़ आंच पे आपको चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है। स्टार्टिंग में आंच तेज़ रहेगा, उसके बाद इसको मीडियम कर दें। इस पे जब गोल्डन कलर आ जाएगा तब इसको निकालेंगे। ये इतने क्रिस्पी बनते हैं, इतने टेस्टी बनते हैं, यकीन मानिए आपके बच्चे और आपके घर वाले आपकी तारीफ़ों के पुल बांधते नहीं थकेंगे। इतनी मेरी गारंटी है, यकीन मानिए। ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है, बहुत ही क्रिस्पी हो चुका है। लेडल को थोड़ी देर साइड रखें ताकि एक्स्ट्रा ऑयल इसका निकल जाए। अब एक किसी सुंदर से पैन में इसको सर्व करें और उसके बाद तुरंत गर्मा गर्म जो हमने अभी वाइट सॉस बनाया है ना, इसके ऊपर पोर करें। ये देखिए, अगर ये गाढ़ा हो जाए, इसमें थोड़ा सा दूध डाल दे, अगेन इसकी कंसिस्टेंसी सही हो जाएगी। ये वाइट सॉस बड़े काम का है, आप इसमें ना बॉइल्ड पास्ता मिला दीजिए तो वाइट पास्ता रेडी हो जाता है। और इस potato Wedges में डालेंगे ना तो आपके बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, बिल्कुल नए तरीके से सॉस। और उसके ऊपर थोड़ा सा चीज़ डाल दीजिए और गरम-गरम वाइट सॉस अगेन डाल दीजिए। चीज़ी वाइट सॉस वाला कुरकुरे हमारा potato Wedges बनके रेडी है। आप चाहें तो वाइट सॉस के साथ दें, नहीं तो आप ग्रीन चटनी या टोमेटो सॉस के साथ भी दे सकते हैं। लेकिन यकीन मानिए इस सॉस के साथ ये बहुत ही अच्छा लगता है। बिल्कुल नया तरीका है, आप अपनों से शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो Nalini's Kitchen सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारे monsoon recipes लेके आने वाली हूँ। स्टे ट्यून्ड। नमस्कार।